आप सभी का हमारे चैनल गाउवाणी में स्वापत है जैसा कि आपको पता है हम आज कल बहुत बाते कर रहे हैं IBM Skills Build Platform जी तो IBM Skills Build Platform है क्या और आप यहाँ पे कैसे रेजिस्टर कर सकते हैं और आपको यहाँ पे रेजिस्टर करके किस किस तरह के कोर्स देखने को मिलेंगे उन सभी चीजों के बारे में आज हम बात करेंगे तो सबसे पहले आपनी क्या करना है आपनी Google Platform पे जाना है Google Chrome ओपन करना है वहाँ पे IBM Skills पर लिखना है यह सब कामा अपनी फोन की द्वारा भी कर सकते हैं आपने IBM Skills पर लिखा पहले ही लिंक पे क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा यहाँ पे आप पहले इनकी वेबसाइट देख सकते हैं यहाँ पे आपको Easily Courses के बारे में अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पे badges पर क्लिक करके सारे courses देख सकते हैं कि इनकी वेबसाइट पर क्या-क्या available courses हैं जो की काफी अच्छे हैं सीखने के लिए आपके skills बिल्ड़ अप करने के लिए ताकि आप बाद में कभी job के लिए सर्च करें तो आपको कोई परिशानी ना हो और आप आगे भी इसी चीज में आगे भी इनी चीज़ों के साथ बढ़ें जैसे कि AI Foundations, Development with AI and Web Services यहाँ बहुत सारे courses हैं Data Science के लिए और आपकी skills को बढ़ाने के लिए, interpersonal skills को बढ़ाने के लिए जैसे interview skills को बढ़ाने के लिए और पर बहुत सारे चीज़ जैसे Cyber Fundamentals, Agile Explorer और भी बहुत सारे courses Job Application Essentials यह एक ऐसा courses जो हर किसी को करना चाहिए Entrepreneurship Business Essentials इस तरह के चोटे-चोटे courses भी हैं 18 घंटे के, 17 घंटे के जो आप असानी से कर सकते हैं किसी भी time अपनी phone के थूँ तो यह तो courses होगा students के लिए बट अगर आप एक job seeker है, अपनी graduation अपनी complete कर लिया आप जौब की तलाश में हैं तो आप किस तरह के courses करें वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जैसे की अब पहले सबसे पहले तो आप जो भी अब tech आने वाला है, emerging tech है उन सभी courses के बारे में यहाँ से पता कर सकते हैं इस वाले course से उसके अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे courses हैं Customer Engagement, Problem Solving and Process Control जो कि सिफ पांच घंटे का आप यहाँ पर देखे, duration से पांच घंटे की है इस तरह यह course बहुत सारे courses आपको यहाँ आपके easily मिल सकते हैं Fit to Learn Data Analyst Project Manager, Fit to Learn Project Manager अब प्रोजेक्ट मैनेजर की post लिए apply करना चाहते हैं तो आप यह course जरूर कीजिए सिर्फ 30 मिनिट्स का course है और आपको बहुत सारे information मिल जाती है कि एक प्रोजेक्ट मैनेजर को किन-किन चीज़ों की जरुरत होती है वो सारे चीज़ आप easily यहाँ से सीख सकते है तो अब आपको इन में से कोई एक course पसंद आ गया तो आप इस में और आप एक नई व्यक्ति हैं जो इस website पर आया है तो आपको यह सारे courses करने के लिए sign up करना पड़ेगा यहाँ पर एक बटन दिख रहा होगा आप लोगों को sign up के button पर क्लिक कीजिए आप as a student और as a job seeker दोनों तरीके से apply कर सकते हैं अगर आप एक student की तरह apply करना चाहते हैं तो एक student पर क्लिक कीजिए आदवाई job seeker पर कीजिए sign up कीजिए मैंने already sign up कर रखाता as a job seeker तो इसलिए direct इसने मुझे यहाँ पर put कर दिया बाकि आप अपनी सारी email id वगेरा और अपने पासवर्ट create करके easily register कर सकते हैं अपने आपको जैसे यह देखिए as a student आपने क्लिक किया sign up किया यहाँ पर use my google account में आप क्लिक करेंगे उसके थूआप easily अपने आपको register कर सकते हैं अब आपने आपको register कर लिया उसके बाद आपको यहाँ पर courses शो करने लगेगा अब यहाँ से explore कर सकते हैं explore learning and badges तो यहाँ पर आपको कोई भी course करने के बाद आपको उसके badges earn करने पड़ते हैं कोई भी course complete करने के लिए जैसे यहाँ पर बहुत सारे courses है customer service representative cyber security professional data analyst, designer, project manager और अगर आपको web developer बनने का आगे आपका प्लान है तो आप इन सब courses में से भी किसी में डोल कर सकते हैं बाकि उसके रहावा बहुत सारी नई-ने technology की courses भी है तो से cloud computing और जो भी अभी courses trend में है जो आने वाले futuristic course like futuristic jobs होंगी तो वो सब इन चीजों पर ही based होंगी तो यहाँ से आपको सब कर सकते हैं अब जिससे मैंने एक course पर क्लिक किया Cyber security fundamentals तो यहाँ पर आप सारा course के बारे में पढ़ सकते हैं यहाँ पर रेटिंग्स अगेरा देख सकते हैं यहाँ पर लोगों के comments भी देख सकते हैं कि उन्होंने कैसे कैसे comments किये हैं उसके अलावा यहाँ पर आप go to activity में जाके यहां से easily कोई भी module पिक करके वीडियो देख सकते हैं यहाँ पर course के बारे में लिखा हुआ है fun facts, welcome to this course अग्दम free of cost है आपको कुछ भी पे करने की जरुवत नहीं है या तो आप खुद register कर सकते हैं हम अपकी problem resolve करने की कोशिश करेंगी thank you so much for watching